जय भीम, जय जोहार। meena kotwal के साथ आप देख रहे हैं Jan Ki Bat. भारतीय सिनेमा की मशहूर अभिनेत्री कंगना रनौत आजकल आरक्षण के खिलाफ मोर्चा खोलकर बैठ गई है। वह 2 दिन से लगातार आरक्षण और जातिवाद पर ट्वीट कर रही हैं। उनका मानना है कि देश में अब जातिवाद बचा ही नहीं है, बल्कि इसे तो आरक्षण के नाम पर संविधान ने पकड़े हुआ है। दरअसल the print के फाउंडर एडिटर शेखर गुप्ता ने वरिष्ठ पत्रकार दिलीप मंडल का एक लेख शेयर किया था, जिसमें ओपरा विनफ्रे द्वारा अमेरिका के 100 CEO को जाति पर किताब भेजे जाने और भारत के परिप्रेक्ष्य में बात की गई थी। लेकिन यही बात अभिनेत्री कंगना रनौत को पसंद नहीं आई और उन्होंने शेखर गुप्ता और दिलीप मंडल को आरक्षण के खिलाफ ट्वीट किया, जिसके बाद कई लोगों ने कंगना को उस ट्वीट का जवाब दिया, लेकिन वह भी वहां चुप नहीं हुई और हर ट्वीट का उन्होंने रिप्लाई किया, जिसमें एक बात ही कॉमन थी, आरक्षण के खिलाफ जहर। शेखर गुप्ता और दिलीप मंडल को वे ट्वीट करते हुए कहती हैं कि आधुनिक भारतीय यानी मॉडर्न इंडियंस ने जाति व्यवस्था को अब नकार दिया है। गांव कस्बों में भी कड़े कानून के डर से जाति व्यवस्था अस्वीकार्य है और हमारे संविधान ने आरक्षण को पकड़े हुआ है, जिसे अब छोड़ देना चाहिए। कंगना का ये भी मानना है कि आरक्षण से मेहनत करने वाले इंजीनियर, डॉक्टर, पायलट को नुकसान होता है। लेकिन आरक्षण के खिलाफ मोर्चा खोलने वाली कंगना ये बात भूल गई हैं कि उन्होंने 9 साल पहले 2010 में हेडलाइन टुडे को एक इंटरव्यू दिया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि उनके पापा एक बिजनेसमैन हैं, माँ टीचर है, दादा IAS officer हैं और परदादा फ्रीडम फाइटर रह चुके हैं। उन्होंने ये भी बताया कि उन्होंने प्री मेडिकल टेस्ट यानी PMT भी दिया था। परिवार के बैकग्राउंड के कारण उन्हें स्पेशल कोटा भी मिला था। अब कंगना रनौत खुद स्पेशल कोटे का फायदा उठाया हुआ है, जबकि उनके परिवार का बैकग्राउंड एकदम स्ट्रांग रहा है और वह सवर्ण जाति से भी आती हैं। उन्हें अपने Rajput होने का भी गर्व है। वहीं वंचितों और शोषितों को मिले आरक्षण से कंगना को दिक्कत है, जो आजादी के 7 दशक बाद भी पिछड़ा हुआ है, उससे उन्हें आपत्ति हो रही है। कंगना रनौत भूल गई हैं कि अगर दलित पिछड़ा वर्ग आरक्षण का फायदा उठाता तो बड़े-बड़े पदों पर उन्हें यही लोग मिलते। यूनिवर्सिटीज में, सुप्रीम कोर्ट में, मीडिया में, यहाँ तक कि सिनेमा में भी। जनसंख्या में सबसे बड़ी आबादी होने के बाद भी इनका प्रतिनिधित्व कहीं नहीं दिखता। ये बात आज तक कंगना के जहन में नहीं आई।
दरअसल गलती उनकी नहीं है, गलती उस समाज की है जो बचपन से ही सवर्णों के दिमाग में भर देते हैं कि अगर तुम कहीं सफल नहीं हुए तो वो आरक्षण के कारण ही हुआ होगा। इसमें उनकी कोई गलती नहीं है। आपको अपने Rajput होने पर गर्व है, लेकिन क्या आपने कभी किसी अपनी जाति के नाम पर गाली सुनी है? मैं दावे के साथ कह सकती हूँ नहीं सुनी होगी। लेकिन आप भंगी, चमार, जाटव, जमादार जैसी गाली जरूर सुनी होगी। ये है जाति का फर्क। जहां किसी की जाति प्राउड फील करवाती है तो किसी की जाति को गाली बनाया जाता है। आपके आसपास सफाई करने वाले तो दिख ही जाते होंगे। किसी दिन समय मिले तो उनसे एक बार पूछना जरूर कि उनकी जाति क्या है। क्या सभी सफाई वाले एक ही जाति के हैं? अगर इसका जवाब हाँ में मिले तो भी जाति में भेदभाव को समझने की कोशिश करना, क्योंकि जो आपके घर की और आसपास की सफाई कर रहे हैं ना, उनके हाथ का छुआ भी जल्दी से कोई खाना पसंद नहीं करता। और आप बात कर रही हैं मॉडर्न इंडियंस की। कंगना, अगर आपको लगता है कि आरक्षण का गलत फायदा उठाया जाता है या संविधान की वजह से आरक्षण के अंतर्गत आने वाले समाज ने इसे जबरदस्ती पकड़ा हुआ है, तो मैं आपसे जानना चाहती हूं कि क्या कारण है कि सुप्रीम कोर्ट के 31 जजों में आज भी दलित समाज से केवल एक जज है, ओबीसी के 2 और एसटी का तो एक भी नहीं है। क्या कारण है कि मेन स्ट्रीम मीडिया में एक भी संपादक दलित समाज से नहीं है? क्या कारण है कि फैसला लेने वाले पदों पर आपको कोई भी समाज से नहीं दिखेगा? आपको इन जगह गलती से कोई दिख भी जाएगा तो वो काम तो कर रहा होगा, लेकिन अपने मन का नहीं, अपने मन का बोल नहीं पा रहा होगा, अपने मन से सांस भी नहीं ले पा रहा होगा। पता है क्यों कंगना? क्योंकि समाज के लोगों को यह अधिकार ही नहीं, और गलती से कोई पढ़ लिख कर ऐसी गुस्ताखी कर भी देगा तो उसे कहीं नौकरी नहीं दी जाएगी, एक तरह से उसका बहिष्कार कर दिया जाएगा। इसलिए जाति का दम्भ आप नहीं समझ पाएंगी। संविधान में आरक्षण है, इसीलिए समाज के लोग आपके आसपास दिख जाते होंगे, नहीं तो इन्हें वो भी नसीब ना होता। और बाबा साहेब इस डर को समझ गए थे, इसलिए उन्होंने आरक्षण का प्रावधान रखा था। आज बस इतना ही, कल लौटेंगे एक नए मुद्दे के साथ। बहुजन समाज की और खबरों के लिए जुड़े रहिए The Shudra के साथ। जय भीम, जय जोहार, जय भारत। The Shudra के लिए meena kotwal.
साथियों, आंबेडकरवादी पत्रकारिता करने वाले नेशनल बहुजन मीडिया को स्थापित करने में The Shudra की आर्थिक मदद करें। आप सीधे हमारे अकाउंट नंबर में मदद भेज सकते हैं। Beneficiary Name है the Shudra, account number है 22233300094689357। IFSC code है RATN0VAAPIS। ध्यान दीजिए, IFSC code में RATN के बाद 0 है, O नहीं। Bank का नाम है RBL और ब्रांच है Mumbai. आप हमें 8595794224 @paytm पर UPI के जरिए भी अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। पेटीएम, Google Pay और Phone Pay के लिए हमारा एक ही नंबर है 8595794224। जय भीम, जय भारत।